हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले high court bharti के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि आपकी इस वैकेंसी की अंतिम तिथि नजदीक आ चुकी है। 5 अक्टूबर आपकी लास्ट डेट रहने वाले। जिन लोगों ने आवेदन नहीं किया वो जल्दी से आवेदन कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको सबसे पहले हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी बताएंगे, साथ ही साथ फॉर्म का आवेदन भी हम करके बताने वाले हैं। और दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी प्रोवाइड करवाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट का। दोस्तों महिला पुरुष दोनों इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों कौन से स्टेट में वैकेंसी निकली है, कितने पदों पर आपकी वैकेंसी निकली है, पूरा डिटेल में हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों इस वैकेंसी की एग्जाम की डेट भी घोषित कर दी गई है, सैलरी भी काफी अच्छी प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो इस वैकेंसी के लिए आवेदन करना जरूरी है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके पास दोस्तों यहाँ पे हाई कोर्ट के अंदर जॉब पाने का। तो दोस्तों अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों आपकी ये वैकेंसी इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से निकाली जा रही है। जी दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफिशियल आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं। चार स्टेज में दोस्तों आपके आवेदन होंगे। पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, फिर डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, लास्ट आपका फीस सबमिट करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको कैंडिडेट नेम, फिर father's name, mother's name, date of birth, gender identity type, कौन सी आईडी आप यहाँ पे अपलोड कर रहे हो, आधार कार्ड अपलोड करते हो तो उसका नंबर भी आपको फिल करना पड़ेगा। दोस्तों डायरेक्ट मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा आपको आवेदन करने का। इसके बाद में आपको कॉन्टैक्ट डिटेल, जैसे कि आपका एड्रेस, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन कौन सा लगता है, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, सारी डिटेल आपको फिल करनी पड़ेगी। लास्ट में दोस्तों आपके आपको यहाँ पे वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर फिल करना पड़ेगा, उसी के थ्रू आपके रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड जनरेट होने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे परमानेंट एड्रेस का ऑप्शन आएगा। अगर आपका सेम एड्रेस है परमानेंट तो आप यहाँ पे सेम पे क्लिक कर दीजिएगा और क्लिक करने के बाद में दोस्तों फिर आपको यहाँ पे नीचे स्लाइड करके पासवर्ड चूज करना पड़ेगा। पासवर्ड चूज करने के लिए दोस्तों आपको बता दूं कि जो रजिस्ट्रेशन आईडी जनरेट होगा उसके बाद में आपको पासवर्ड भी क्रिएट करना पड़ेगा, सिक्योरिटी पिन भी आपको क्रिएट करना पड़ेगा, उसी के थ्रू आप यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे। दोस्तों लास्ट में यहाँ पे कैप्चा कोड डाल के आपको सबमिट करना पड़ेगा। फिर दोस्तों आपके आगे की प्रोसेसिंग रहेगी एप्लीकेशन फॉर्म की, आपके डॉक्यूमेंट अपलोड करने की और फीस सबमिट की, वो भी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये आपका प्रोसेस रहेगा ऑनलाइन आवेदन का। अब आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए बाकी की डिटेल्स बता देता हूँ। दोस्तों ये रहा आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे इलाहाबाद हाईकोर्ट की तरफ से नोटिफिकेशन निकाला गया। आपके आवेदन के शुरू होने की तिथि 20 सितंबर थी, लास्ट डेट आपके यहाँ पे 5 अक्टूबर रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए, ओबीसी और जनरल के लिए यहाँ पे बारह सौ रुपये आपकी फीस रहेगी। वहीं एससी एसटी और उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट के लिए हजार रुपये आपकी फीस रहने वाली है। अगर दोस्तों अगर आप उत्तर प्रदेश से बाहर के कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पे जनरल के अंदर ही काउंट किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपकी जो वैकेंसी निकली एपीएस के पदों पर, एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी के पदों पर आपकी निकली, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। इंग्लिश के लिए भी चाहिए होगा और हिंदी के लिए भी दोस्तों आपके पास यहाँ पे वैकेंसी निकली है, तो आवेदन जरूर कीजिएगा। दोस्तों काफी अच्छी वैकेंसी, काफी पे स्केल काफी अच्छा मिलने वाला है इसमें। दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए होगी और दोस्तों रिजल्ट भी आपका बहुत ही जल्दी आ जाएगा, एग्जाम भी आपका बहुत ही जल्दी करवा दिया जाएगा। तो दोस्तों आपकी यहाँ पे वैकेंसी एडिशनल सेक्रेटरी के पदों पे निकली, अपर सचिव की आपकी वैकेंसी निकली है। आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने बता दी है, एप्लीकेशन फीस मैंने आपको बता दिया, दोस्तों आवेदन भी करके मैंने आपको बता दिया है। और बाकी की डिटेल अगर आपको जाननी है तो दोस्तों नोटिफिकेशन के जरिए आप एक बार अच्छे से पूरा रीड कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ में।